नम्सकार, क्रांती ओरेसा में आपका स्वागत है। बहुत पहले की बात है एक शिल्पकार मूर्ती बनाने के लिए जंगल में पत्थर धूनने गया। वहां उसको एक बहुत ही अच्छा पत्थर मिल गया। जिसको देखकर वह बहुत खुश हुआ और कहा यह मूर्ती बनान शुरू कर दिया। ओजारों की चोड जब पत्थर पर हुई तो वह पत्थर बोलने लगा कि मुझको छोड़ दो इससे मुझे बहुत दर्द हो रहा है। अगर तुम मुझ पर चोड़ करोगे तो मैं बिखर कर अलग हो जाओंगा। तुम किसी और पत्थर पर मूर्ती बन पत्थर की बात सुनकर शिर्पकार को दया आ गई। उसने पत्थर को छोड़ दिया और दूसरे पत्थर को लेकर मूर्ती बनाने लगा। वो पत्थर कुछ नहीं बोला। कुछ समय में शिर्पकार ने उस पत्थर से बहुत अच्छी भगवान की मूर्ती बना दी। गाउ कि लोग मूर्ती बनने के बाद उसको लेने आये। उनने सोचा कि हमें नारियल फोरने के लिए एक और पत्थर की जरुरत होगी। उन्होंने वहां रखे पहले पत्थर को भी अपने साथ ले लिया। मूर्ती को ले जाकर उन्होंने मंदर में सजा दिया और उसके सामने उसी पत्थर को रख दिया अब जब भी कोई व्यक्ति मंदर में दर्शन करने आता तो मूर्ती को फूरों से पूजा करता दूट से स्नान कराता और उस पत्थर पर नारियल फूरता था जब लोग उस पत्थर पर नारियल फूरते तो बहुत परेशान होता उसको दर्ध होता और लेकिन कोई उसकी सुनने वाला नहीं था। उस पत्थर ने मूर्ती बने पत्थर से बात करी और कहा कि तुम तो बड़े मजे से हो लोग तो तुम्हारी पूजा करते हैं। लेकिन तुमने आसान रास्ता चुना इसलिए अभी तुम डैक उठा रहे हो। उस पत्थर को मूर्ती बने पत्थर की बात समझ आ गई थी। उसने कहा कि अब से मैं भी कोई शिकायत नहीं करूंगा। इसके बाद लोग आकर उस पर नारियल फूरते। नारियल तूटने से उस पर भी नारियल का पानी गिरता और अब लोग मूर्ती को प्रसाद का भोग लगाकर उस पत्थर पर रखने लगे। नैतिक शिक्षा। हमें कभी भी कठिन पर इस्थितियों से घबराना नहीं चाहिए।